अमिश्या उत्रप्रदेश के दौरे पर मंच पर उत्रप्रदेश के यसस्प्रिय और लोग्रिय मुख्यमंत्री स्रिमान योगी आधित्यनाज जी मोदी जी की मंत्री परिशत में मेरी तरय योगी यहां की लोग्रिय शांचाथ अपना दल की हेत्री बेहन अनुप्रिया पटेली अमारे भार्टिय जंचा पाटी के अध्यक्ष और मेरे विवित्र श्री प्रतंत्रदेव जी डाक्टर नियुकंट किवारी जी रमा संकर सिंध पटेल जी श्रिमान राम्शकर जी यहां के थानिये विदायत पंडिक रत्ना कर जी श्रिमती बाचिस्तिंता जी सिंधी राहुल प्रकार जी उपस्तित अभी अधिकारी गांट और सबसे महत्वकून आज के कारेक्न के कैंद्रविंदू यहां पर पूरे निंजाप्रु से आए हुए मेरे त्यारे भाई और वहनों कि में चराह करता हुए इसके बहुत समच्च पाच उत्तर प्रदेश में आया हुँ और करोना के कारण कारेक्न को पर प्यान लग गया उत्तर प्रदेश में आना जाना कम हो गया वगए जब आता हूँ तब रगता है कि मेरे ही घर में आया हूँ ऐसा हुए अज़ार प्रदेश के अंदर दोजार तेरा से दोजार कप्रा कप और बादमेश लगता से इनिस कप उत्तर प्रदेश के चपवे चपवे पर भूले का सोब आगया मामीन यवासी निन मुझे प्या सेट्रों कारेकताओं हजारों कारेकताओं की भूश के साथ मीर कर पोस्तर लगाने से लेकर मोदी जी की बड़ी बड़ी रेजियों को आयो जित करने का सोथा जबी दिनिसला अबिटों यही उत्तर प्रदेश है जिसको यद्जाता है 2014 में पूर बहुमत की पहली भादिय जन्टा पार्टी की सरकाव में यही उत्तर प्रदेश है जिसको यद्जाता है सर्वाधीक सिटों के साथ देश परवे जितों सिटों के साथ भादिय जन्ता पार्टी की सरकार प्रदेश है जिसको जब जाता है 2019 में फिर से एक मार नरेंद्र मोदी जी को बढ़ान मंत्री बनाएं और इसी लिए मोदी जी भी उत्तर प्रदेश से ही संचत बनकर देश की संचत में जाते हैं मोदी जी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश वालों की लपेक साथ क्या है मोदी जी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश की जरूरिया क्या है कि मुदी जी चांगते हैं कि उप्टब देश को किया से आगे पर्वित्रों आप ही कि आजिर्वाद का परिणाम है कि 2014 और 2019 में जो पूर्ण वहुवत अपने दिया आज मैं घर्व से बता रहा हूं कि बहुत चोटे कारे मता हम सब्सक्राइब करते थे तब से भी चालते थे आंगोर्ण करते थे जुलूस दिकालते थे तार जिवा में आते थे कई लोकों ने लाट्या ठाई पोलिया ठाई कई पीडियो तक स्कंगर ताने 500 साल से चालता आप कि अधिया में राम लगला का कब बंदे जाओ कब बंदे जाओ करसे परांचंगे आशिर्वात परिया मोधिजी ने राहं चन्मत भूमित रच्श्म्याज की स्थापना की और पुछी समय में देखते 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 आकास को चुनने वाला रामलल्ला का भव्य मंदीर परोज्या में बनने की सिरुआ पेले कुम्भ को रोगने की बाते होती थी, यहीं उत्या प्रदेश का कुम्भ होता था, कई लोग हिटकर मढदाते थे, अब रवस्ता है होती थी, आज योगी जी की सर्कार बनी, मैं मेरे जीवन काल में, गज कुम्भ के अलावे, जब कुम्भ में करा थी, जब से समझ आया, जब कुम्भ में गाया हूँ, प्रयार राज के कुम्भ जैसी व्यवस्ता मैंने मेरे जीवन में गहीं गए, बहुत जोटा जाता जाना जी, कासी विश्वनात के दर्शब करते हैं जिन लेकर आए थे, समझ भी नहीं जी में कहां है, बड़ा हुआ फिर भी बनाने को नेक पाराया, मन उदा सुप्रादा था बाबा का दर्वाद, मैं आपको कहता हूँ, कि हमने हमारे जी जी बाबा का भव्य जर्वाद देखने का सोफाग्या हम सब को जीए, अब वादा साथी विश्वनात, ए जो दिलिक, अपनी साल के इंसाफ से, लोगों की स् इसके महिमा की ताफ, नया बर्दा, किसी को मादंगा का जल लेकर, बाबा का भी से करना है, तो खूम कर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसी प्रदार का निर्वाद की सुरुआ, ब्रश्दीत का विकास हो, चित्रकूट धाम हो, या अवयवज्यामे, भवे विपोच घुरस, मुहबस भड़ पलबला को भारतियों जन्ता पाटिती की योगी सरकाने उनर्जी मीद करकर लोगों की बंसों जूनी, प्जाती की दूरती, लोगों के मन में कई बहार होता है, ये सरकाल की सित्ती, क्यू हमारी ने सूप, क्यो हमारी आस्ताव सट्मान नहीं हो, क् विद्यवासिन के दर्शन करना है तो बेहिदों को जाने में तकलिप पढ़े इतनी भीड के पीच में से जाना पूरा है यहाँ होगे औरिगार्ल नहीं करता है जुठी को इक्रमा करने के लिए जिनकी पए हो गई है उनके लिए लोक में की ध्यावस नहीं हो पाता था क्योंकि उपर चड़ने की जवास काने थी आज माधिन दिवासीनी का फव्य पुरी रोग काफी भुमी पुचल हुआ है और रोगवे का लोकार पंदुरी आजी अब कि दिद्रमण को असमें बुड़े मामा को लाना है जब कावणी जरुवत नहीं है रोग में बिठाकर कि क परीक्रमा कुरी करा सकता कि है अरे फ्योस्ता है नहीं पूछना जाता है उसके लिए बठात का लिए बढ़ में बढ़ की त्रकितार क्राइब की तेरी आए कि लिए ग्यारा शाय की उसके विजवास क्रीडा नहीं बढ़ नहीं हुआ कि आख वाट बैंक की राधिकी से जब थे भार्ट ये जटा पाइटी वाट बैंक की राधिकी से नहीं गरूँ एचारे विलास पर तो काम हो रहे हैं आज विशेशकर इंडियवासरी के सरं में मैं भी आया हूं हमारे सारे देखा भी आया है माविंद्यवासरी रामाएं के समझ से लोगों के कश्ण काटी कहते हैं अगर सब्सक्राइब को नमाने की दाकत यहीं से काटी माविंद्यवासरी को कई लोग पुरूष्ण की बहन भी मानते हैं अगर सब्सक्राइब की अच्छे तरीके से हो पाई इसकाटी यह उस्ताइब के माज रहे हां विलाग मांग है उसमें चारों वेदों का व्याज बाग रहे हैं मां का पाल सुटका दर्शन होता है मध्यान में व्यूआ सब्सक्राइब कर आया हूं कहते हैं जो मत्याहन में विद्यवासरी की प्रातना करता है उसको अर्द की प्राक्षिक हो और मैंने वहाँ पर उत्यवदेश के सूख और सुवास्त की भृत्धी के लिए मन से मावी जवासी निकूं में प्रादना के परागा। कि उत्यवदेश के अंदर जब दे भाक्षिय जन्ता पार्टी की सरकार वनी योगिया इतने नाची इसके मुखिया वने यह सारे काम और आज यहां पर मंदिर पराकोट का निर्मा परिक्रमा पत्ता निर्मा रोड़ वर्व मैंटिक मेंटिर की व्यवस्ता है मंदिर के गल्यों के बसाठ ट्रीट्मेंट का कारेक्रम मागीत देवासित को आने चाने वादों को जोड़ में का रोड़ जोंने का कारेक्रम मिंद्याचन मेरा परिक्षेटर में पागी शॉपिंग सेंटर कई पकार की जवस्ताय आज यहां पर सुरू होने जा रहे हैं मैं लोगी जी को रगस्ते बनाई देता हूं कि सभी वरेस्त के याक्रियों को देजबर के याक्रियों को आप यह जो याज रोप में बनाया है वो किसी स्वर्वन को कावड उठाने की जरूड़ियात नहीं रहेगी वो अपने नाबाफ को लेकर याक्रा कराथ मित्रों जब से मोदी जी की सरकार में जरी तो पिछलों दरी तो वादिवास्यों के लिए कि सरकार ने देर साथ है अभी देहन है उप्रिया ने कहा मोदी जी ने अभी बहुत बड़ा एक भैस ला लिया है देश में जीती भी नातक और अनुस्ना तक एंडीजेस, एंडी और एमेस की जीटें थी वो सभी केंट्रे कोट्या की पचीस पचीसत जीटों के अंदर ओबीजी के लिए 27 परसंट और करीबों के लिए 10 परसंट विजर्विशन की विए रस्ता हाथ हुज़न का पार्ट में हमें का वो भी सी पर्ताता के पिछलों के बहुत लेकर राच्श करने का भी पहुंदेश और काणी अपाट्नियां मोदीजी ने उनके लिए आयन बनाने की बात है मोदीजी आज इनके लिए इंजर्विशन भी लाएगे और अन्या मिनारेशिक जात्यों के धरीबच्चों के लिए भी 10 परसंट विज़वाएगे मोदीजी ने इस देश स्यमग्रत जंटा जो 18 साल से उपर किया उगरे उनको मुक्त में कोरोना का कीता देने की विरस्ता भी भार्तिय जंटा पार्टी की दरें जब्रोवी शर्वादी निपावनी तक अक्टुपट अक्सी करोण लोगों को पती घर्ति पाल किलो अनार मुक्त में देने की जोद्ना भी भार्तिय जंटा पार्टी के पदान मंचिंदरें जब्रोवी शर्वादी में मैं मांता हूं इस से बड़ा कोरोन काम है कोरोने के कारण भेटारी प्रेशान या हुई और इसका एक सरल रास्ता था इंदेश की लेक्ती पर मुक्त में रासन देकर तुम पर उत्वा गोच गम परिया तो तो इस तर्व देश सर्टार में हाल ही में चार साल पुरे किया है और मैं साथ अथ में कहता हूं मेरी पार्टी के दुच्यमति लेंश की नहीं हमारे चुना भोशना पत्र को पूरा बढ़कर उसकी एड़ चुन चुनकर एक एक वादे को उप्रा करने का कांट त्री योगी आधियनाद की जाए पांच लाग पचास अजार की दो सब्सक्तर करोड़ता बजे की जोगी जिने एक प्रिलियन डॉलर की पर्दिवर्टा का अनलग सर्था और मुझे इस्वास पुरा होने वाला है और मोदी जी ने जो घरीब कल्यान की योदनाए बनाई है उसमें से 44 योदनाए 80 है जिसके क्रियान वेन में उत्तर प्रदेश सब सरकारों में देश बर में नंबर बन है नंबर बन है मित्रो आज मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कोरोना की दो लहरे आई पाईस करोर से ज्यादा आबादी पूरे यूरोप से ज्यादा आबादी रखने वाला है उस्तर प्रदेश योगी जी ने परिश्रम मेहनत सूजबूद और अपनी वहिवतिक समता का अड्मिस्टेटिव इताकत का परिच्छे कराते हुए जो कोरोना प्रबंदन किया उस्तर प्रदेश को उन्होंने लगब लगब कोरोना मुक्त करने का काम किया सबसे ज्यादा वेक्सिनेशन यहीं पर हुआ है और सबसे ज्यादा टेस्टिंग भी यहीं पर हुआ है सबसे ज्यादा बैड का न एक्तालीस ऑक्सीजन प्लांट बनाने का काम चल रहा है 194 बच गए बन गए हैं बच्चों के लिए मिस्सूल्ट दवाई किट देना का काम किया और निराश्रिक बच्चों के लिए मुख्यमंत्री बाल सेवा योधना की शुरुआ की और उत्तरप्रदेश के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हमने लिखाता है हर दो जिले के बीच में एक मेडिकल कॉलेज बनाएंगे अखिलेज जी हमारी मखोल उडाते कहां से बनाएंगे अखिलेज जी अभी तो चार साल हुए है मैं हिसाब देता हूँ आपको आप दस छोड़ कर गए थे चालीश की व्यवस्ता योगी जी ने कर दी है हमारी बादा पूरा हो रहा है मित्रों केंदर सरकार ने 23,000 करोड उपे का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का जो पैकेज गोशिट किया है मोदी जी के नेने के बाद उसका सबसे बड़ा फाइदा यूपी को होने वाला है मित्रों आज यूपी मेक इन इंडियात में इंवेस्ट्मेंट की सबसे पहली पसंद बनता जा रहा है और लगबद 3,5,5,5 करोड से ज्यादा इंवेस्ट्मेंट भूमी पर उतारने का काम भी उत्तरपदेश ने किया है और माफिया जो गुम्ते थी गुम्ते देया नहीं गुम्ते से बताओ भैई गुम्ते देया नहीं गुम्ते दें कोई दिखाई पड़ता है क्या हिम्मत है किसी की उत्तर प्रदेश को दंगा मुक्त करने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है कि माता और बैनों को सुरक्सीत रुप से जिने का अधिकार भारतिय जनता पार्टी की योगी सरकार ने दिया है और एक चार साल के अंदर योगी जिने कानून और व्यवस्ता के एक्षेत्र में देर सारे परिवर्तन किये हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए ये पुर्वानचल कब से राह देखता था कि कोई आये और पुर्वानचल के इंफ्रास्ट्रक्चर का उद्धार रहे हैं मित्रों, पांच इंटरनेशनल एरपोर्ट, चार साल के अंदर, आठ एरपोर्ट संचाली था, तेर नए एरपोर्ट बन रहे हैं, साथ हवाई पत्टिया बन रही हैं, 141 किलोमीटर लंबे पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का निर्मान अंतीम चरण में हैं, 297 किलोमीटर लं लंबा गंगा एक्सप्रेस इसका घुमी अधीक रहन चल रहा है, 91 किलोमीटर लंबा गोरगपूर लिंक एक्सप्रेसवे कारिय प्रगति पर हैं, बल्या लिंक एक्सप्रेसवे को मध्दूरी दिया है, 14170 किलोमीटर सडकों को चोड़ा खराय गया है, और 14935 किलोमीटर स थोते बड़े पूलों का निर्मान किया है, अखिलेस भाई, आप और बुवाजी दोनों, 15 साल का हिसाब लेकर आजाओ, 15 साल में आध्या भी किया है, तो यूपी की जंता आपको माप कर देगी, जितना योगी जीने 4 साल के अंदर किया है, नित्रों विकास को स्ट्रक्च इतिनात की भारती जंता पार्टी की सरकार ने लोगों के सामने रखा है, डिफेंस को रिडोर आया है, मिर्जापूर, चंदोली, सोनबद्र, नकसली, जिले गिने जाते हैं, अभी-अभी मैंने रिव्यू करा है, और मैं घर्व के साथ कहता हूं, मिर्जापूर, चंदोली और सोनबद्र, तीनो नकसलवाग के प्रभाव से पूनतया मुक्त हो चुके हैं, नकसलवाग को भी समाप्त किया गया है, पंद्रा सो चुहत्तर करोड की माप्याओं की संपती जप्त कर ली गई है, और लूट, डकेती, हत्या, ये सब में 50% ते लेकर 28% की कमी दर्ज की ग पिछे कोई पवित्रता से लगे, अपनी जाती की नहीं देखता है, ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार है, अपने परिवार का नहीं देखा जाता है, ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार है, देखा जाता है, तो 22 करोड उत्तर प्रदेश की जनता का ही देखा जाता है, और किसी का विकास नहीं विचार नहीं होता है। मित्रों प्रजान मंत्री किसान सन्मान निदी में लगबग धाई करोड किसानों को 32,500 करोड रुपया दिया। लगबग 78,000,000 किसानों से 78,000 करोड का दान और गेहुख खरीदा गया। 20,000,000 को आधूनी करण किया गया। लगबग 32,000,000 से जादा गरीबों के आवास बनाये गये। 2,61,000,000 सोचाले बनाकर माताओ बेहनों के सन्मान को बढ़ाया गया। सोभाग ये उद्ना में 1,24,000,000 गरीबों के घर में बिजली पहुचाने का काम किया। एक करोर 47,000,000,000 मताओं को गैस का सिलिंडर फ्री ओप पॉच्ट देने का काम नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है। योगी जीने इसको नीचे तक पहुचा है। मित्रो इसलिए मैं कहता हूँ कि आपका जो आशिरवाद मिलता है। वो आशिरवाद भारती जन्ता पार्टी को काम करने की ताकत देता है। आपका जो आशिरवाद मिलता है। वो आशिरवाद किसी व्यक्ति विकेस के लिए नहीं है। देश के 135 करोर की जन्ता के लिए है। आपका जो आशिरवाद मिलता है। बेश के 80 करोर गरीबों को मिलता है आपका असिर्वाद जो मिलता है वो कितनी चोटी कुमारी का वो बच्चियों को मिलता है जिनको एक सुरक्षित माहोल पुरा करने का काम करें आपने भारतिये जनता पार्टी को 2014 में आसिर्वाद दिया, 2017 में दिया, 2019 में दिया, मैं बड़ो बड़ यहीं कॉंग्रेस और सपाई खटा हो गये, सपाबसपार कॉंग्रेस सब ही खटा हो गये मगर आप नहीं डिए आपका असिर्वाद बढ़ता ही गया बढ़ता ही गया बढ़ता ही गया मुझे फरोसा है 2022 में भी आपका असिर्वाद भारतिय जन्ता पार्टी की योगी सरकार को जरूर मिलेगा और अभी से भी प्रचंद बहुमत के साथ हम सरकार बनाकर यूपी की से दिवा के लिए कटिबध हो मित्रों ब्रह्मर्ति सर्भंग और महारूसी अगच्च की भूमी के अंदर आज मुझे भी मौका मिला है माविंद्य वासिनी का धाम का जो पूरा परिदृष्य बदलने का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट डाला गहा है इसमें हिस्सा लेने क गशी बारधा है इसलिए उत्तर प्रदेश सरकार का अभारी हूं और आप सब वक्त का भी बहुत रदय से अभारव्यक करना चाहता हूं कि इतनी बारीस की संख्या में इतनी बड़ी संख्या में आप लोग आये आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करकर मेरी बात को समाप्त करता हूँ भारत मता की अरे जोर से बुलिये जरा भारत मता की भारत मता की बंदे मातरम